गुजरात में आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष gopal italia का विवादित वीडियो दरअसल 2019 का है और इसी वीडियो पर बवाल मचा है। बीजेपी ने वीडियो जारी कर पीएम और पीएम के मां के अपमान का आरोप लगाया है। मामला गरमाया तो gopal italia के दिल्ली में महिला आयोग के सामने पेशी हुई और दिल्ली पुलिस ने उन्हें हिरासत में लिया, लेकिन कुछ घंटों में ही छोड़ दिया। किस तरह से gopal italia ने प्रधानमंत्री पर, उनकी मां पर टिप्पणी की थी अमर्यादित, आपको हम सुनवाते हैं।
કિસમનો માણસ, એનો ખર્ચો માંગો. અને હીરાબા આવીને પાછા નાટકો કરે. આપણને બોલતા શરમ આવે એટલી મોટી ઉંમરના વ્યક્તિ વિશે, પણ એ લોકો નથી શરમાતા. 70 વર્ષનો મોદી થવા આવ્યો, હીરાબા પોતે 100 પહોંચવા આવશે, તોય મારા બેટા બે માંથી એક નાટકો બંધ કરતા નથી. કિસમનો માણસ, એનો ખર્ચો માંગો. અને હીરાબા આવીને પાછા નાટકો કરે. આપણને બોલતા શરમ આવે એટલી મોટી ઉંમરના વ્યક્તિ વિશે, પણ એ લોકો નથી શરમાતા. 70 વર્ષનો મોદી થવા આવ્યો, હીરાબા પોતે 100 પહોંચવા આવશે, તોય મારા બેટા બે માંથી એક નાટકો બંધ કરતા નથી.
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी मां को लेकर अमर्यादित टिप्पणी हुई और इसके बाद से बीजेपी ने वीडियो जारी किया, घमासान मचा। लेकिन दिल्ली पुलिस की हिरासत से बाहर आते ही gopal italia ने आज तक से खास बातचीत की। क्या कुछ कहा गोपाल ने, आपको हम सुनवाते हैं।
मिसबिहेवियर का आरोप लगाया आपने।
एनसीडब्ल्यू का जो ऑफिस है वो पूरा सीसीटीवी कैमरों से लैस है। मिसबिहेव किसी ने किया है तो सीसीटीवी फुटेज निकालिए और पूरे देश को बताइए। ये क्या आप अपने पॉलिटिकल बॉस की तरह आप भी फेंकने लग गए, आप भी झूठ बोलने लग गए। पूरा ऑफिस में सीसीटीवी कैमरा से दिखाइए देश को, किसने बदतमीजी की, किसने मिसबिहेव किया, दिखाइए पूरे देश को। ये क्या झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं।
रेखा शर्मा कह रही हैं कि आप अपने समर्थकों के साथ गए, अंदर घुसने की कोशिश की, हंगामा हुआ वहां पे, इसलिए पुलिस बुलानी पड़ी।
सीसीटीवी बुला दिखा दे पूरे देश को। बोलने से क्या होता है, पूरे दफ्तर पे सीसीटीवी लगाए, दिखाए पूरे देश को किसने।
जान का खतरा है ऐसा भी कहा उन्होंने।
अगर उसको इस देश में जान का खतरा है तो ये खुद स्वीकार कर रही है, उसको प्रधानमंत्री जी पे देश की सरकार पे भरोसा नहीं है।
आप पे हमला क्यों हो रहा है, क्या वजह है? क्या
क्योंकि मैं पाटीदार हूँ, बीजेपी पाटीदारों से नफरत करती है, क्योंकि पाटीदारों ने इनके खिलाफ आंदोलन किया था, 17 में इनको इनकी औकात दिखा दी थी। अब फिर से कोई पाटीदार खड़ा हुआ है, चैलेंज कर रहा है, पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बन के बैठा है कोई पटेल, तो इनसे वो नफरत करते हैं। तो कंस की औलाद, ये जो कंस टाइप की एक्टिविटी कर रहे हैं वो कंस की औलाद है। संविधान को तार तार करने वाले कंस की औलाद।
तो gopal italia के बयान पर किस तरह से सियासी घमासान मच गया है, आपको हम ये भी दिखाते हैं, सुनवाते हैं।
जैसे ही मुझे फर्स्ट फ्लोर पे कमीशन की ऑफिस के अंदर ले जाया गया, जहां चेयरमैन मैडम बैठती है, उसके चैम्बर में ले जाया गया। मैंने कमरे का दरवाजा खोलते हुए पूछा कि May I come in madam? उसने बड़े एरोगेंसी से कोई जवाब नहीं दिया और मेरी तौर देखते हुए बोला कि बहुत ही बदतमीज हो तुम, क्या औकात है तुम्हारी और क्या हैसियत है तुम्हारी। मुझे ये कहा गया, मैं शॉक हो गया कि ये क्या भाषा है।
जो भी इनका स्टेटमेंट है और जो रिटन स्टेटमेंट है, दोनों मैच नहीं करते। अभी तक इन्होंने प्रॉपर जवाब नहीं दिया। मैंने पुलिस को भी बोला है कि इनके अगेंस्ट एक्शन लिया जाए, क्योंकि ये एक लॉ एंड ऑर्डर को खराब करने की सिचुएशन क्रिएट कर रहे थे। इनके सपोर्टर्स ने ज़बरदस्ती अंदर आने की कोशिश की और मुझे लगता है, इनफैक्ट मेरी 2 बजे एक मीटिंग थी बहुत ज़रूरी, जो अब डिले हो गई है <clears throat> centre Delhi में, और क्योंकि मैं बाहर नहीं निकल सकती थी, मुझे अपनी लाइफ पे भी थ्रेटनिंग लग रहा था। यहाँ 100-150 लोग अगर पहुंच के मुझे थ्रेटन करेंगे तो ये किस प्रकार के नेता हैं, ये कैसी इनकी वर्किंग है। ये मुझे लगता है इनकी लीडरशिप को भी सोचना चाहिए और इनके कार्यकर्ताओं को भी सोचना चाहिए कि एक राष्ट्र महिला आयोग का ये ऑफिस था जहां ये आराम से आकर सिर्फ जवाब देना था इनको। इनको क्यों जरूरत थी ये झूठ बोलने की और इतने सारे वकीलों को भी लाने की।